Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मंगलवार का दिन है और तारीख है नौ, यानी कि आज सुबह का ही ये वीडियो है। तो आज आपके साथ एकदम फ्रेश फ्रेश सा वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ। काफ़ी दिन के बाद मैंने अपना रूटीन दोबारा से स्टार्ट करा है, क्योंकि आजकल आपको पता है तबीयत मेरी थोड़ा ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से रूटीन मेरा सारा ख़राब हो रखा था। तो बच्चों के स्कूल हो गए हैं ओपन, बच्चों के स्कूल मंडे से यानी कि आठ तारीख से खुल गए हैं। तो ये नौ तारीख का वीडियो है, आज सुबह का ही ये वीडियो है और मैं उठ चुकी हूँ। पाँच बजे उठ गई थी मैं। उठने के बाद फुल एनर्जी के साथ उठी, एकदम पॉजिटिव माइंड के साथ, ताकि अपना जो भी तबीयत वगैरह है उसको साइड में रख के मैं एनर्जी से उठूँ तो मेरे को अच्छा फील हो। और आप सभी लोग पूछ रहे थे कि दीदी आपकी तबीयत कैसी है, तो अभी मेरी तबीयत काफ़ी हद तक ठीक है, मतलब अब मुझे अच्छे से नींद भी आ रही है और मेरी तबीयत भी काफ़ी ठीक है। तो सुबह ना मैंने जैसे खाना क्या बनाना होता है उसके लिए रात को हमें तैयारी करनी पड़ती है। जब बच्चों को जाना होता है स्कूल तो मैंने आलू बॉईल कर लिए थे कल रात को ही, क्योंकि बच्चों को काफ़ी दिन हो गए हैं आलू का पराठा खाए हुए। तो बच्चे काफ़ी दिन से जिद कर रहे थे कि मम्मा आलू का पराठा हमारे लिए बनाना। एक बार मैं आलू की कचौड़ियाँ बनाने की सोच रही थी, तो फिर सोचा नहीं पराठा बना लेते हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड को पूड़ी वगैरह इतनी ज़्यादा पसंद नहीं आती हैं। तो फिर मैंने सोचा उनके लिए कुछ अलग से बनाना पड़ेगा, बच्चों के लिए अलग से बनाना पड़ेगा, क्यों ना मैं आलू का पराठा बना लूँ तो सबके लिए एक ही नाश्ता हो जाएगा। तो यहाँ पे आलू सारे मैंने छील के साइड में रख लिए हैं और उनमें डाल लिया है जो भी हमने आलू के लिए स्टफिंग तैयार करी है पराठे के लिए, सॉरी, उसमें मैंने मसाले मिक्स कर लिए हैं। मसाले मैंने बहुत कम डाल रखे हैं अभी, क्योंकि बच्चे टिफ़िन में लेके जाएंगे पराठा, तो बच्चे बहुत ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं खा पाते। हरी मिर्च वगैरह मैं इसमें बाद में ऐड करूँगी जब मैं हस्बैंड के लिए पराठे बनाऊँगी। फ़िलहाल यहाँ पर अभी जल्दी होती है बच्चों के टिफ़िन की, क्योंकि बच्चों के स्कूल का टाइम हो जाता है, तो टाइम से सारे काम करना ज़रूरी हो जाता है। तो बिट्टू अपने मन से ही उठ गई थी आज और बस वो अपना फ्रेश वगैरह हो रही है। अक्रिस को भी मैंने उठा दिया है। तो अक्रिस ना उठने में इतनी प्रॉब्लम नहीं करता है, बिट्टू उठने में थोड़ा दिक्कत करती है, उसको दस आवाज़ लगानी पड़ती है तब वो उठती है। अक्रिस एक आवाज़ में उठ जाता है, पर आज बिट्टू खुद से ही उठ गई थी, तो बस दोनों अपना तैयार होंगे और उससे पहले मैं भी अपनी तैयारी में लगी हूँ खाना बनाने की।
एक Housewife की Duty तो डेली ही रहती है, चाहे बच्चों की छुट्टियाँ हो चाहे ना हो, पर जब बच्चों का स्कूल ओपन हो जाता है ना तो फिर एक माँ की Duty शुरू होती है। सुबह सबसे पहले उठ के हमें एक माँ की ज़िम्मेदारी निभानी होती है, क्योंकि ऑफिस वगैरह का थोड़ा सा हस्बैंड उनका लेट होता है। सबसे पहला काम होता है बच्चों को टाइम से स्कूल भेजने का। तो बस एक माँ की जिम्मेदारियाँ हो गई है शुरू। और मेरे को सच बताऊँ, यही रूटीन अच्छा लगता है जब हम सुबह पाँच बजे उठते हैं और टाइम से अपने सारे कामों को निपटा लेते हैं बिना आलस करे हुए। चाहे सुबह आपका मन उठने का करे चाहे ना करे, आपको पता होता है कि हाँ मुझे उठना ही है, तो फिर एक अच्छा लगता है, टाइम से सारे काम आपके ख़त्म हो जाते हैं ना, तो अच्छा लगता है। पूरा दिन भी आपको काफ़ी लेंथी लगता है। अगर आप लेट उठते हैं तो दिन इतना ज़्यादा छोटा लगता है, पता ही नहीं चलता कब सुबह हो गई, कब दिन हो गई, कब शाम हो गया। तो इसलिए थोड़ा सा जल्दी उठ के ना हम अपने रूटीन को अच्छे से मैनेज करके रख सकते हैं, अपने सारे कामों को मैनेज करके रख सकते हैं। हमारे हिसाब से सारे काम होते हैं जब हम टाइम से उठ जाते हैं। और ख़ुद के लिए भी हमें काफ़ी टाइम मिल जाता है कि हम अगर हमें अपने लिए कुछ करना है तो हम वो काम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोनों बच्चे अपना त, मतलब फ्रेश वगैरह हो रहे हैं। इतनी देर में मैं कर दूँगी कपड़ों में प्रेस। अक्रिस की न्यू यूनिफॉर्म ही आ रखी है ये कल। अब जैसे रेनी सीजन स्टार्ट हो गया है तो स्कूल से मैसेज आ गया था कि बच्चों को फुल स्लीव्स के कपड़े पहना के ही भेजना है। वैसे भी अब पंखे के नीचे थोड़ा देर भी बैठते हैं ना तो ठंडा सा लग रहा है, क्योंकि बारिश काफ़ी अच्छी खासी हो रही है देहरादून में, तो बच्चों को स्कूल में भी ठंडा सा लगता है, तो इसलिए यूनिफॉर्म उनकी फुल लेके जानी है। और बेटी का था आज हाउस ड्रेस, तो उसको प्रेस नहीं करनी पड़ती क्योंकि टी शर्ट और लोअर होती है उसमें, तो वो प्रेस करने की ज़रूरत उसका नहीं होता है। अक्रिस के कपड़ों में वैसे तो न्यू ड्रेस थी, प्रेस वगैरह करके ही आई थी, पर उसने कल रात से ना दस बार कपड़े पहन लिए हैं, ऐसे बिल्कुल फोल्ड इतने गंदे तरीके से करके रखे थे, तो मुझे सुबह उनमें एक प्रेस मारनी पड़ी। बच्चों को उनकी सारी चीज़ें रख के आ गई हूँ, जो जो चीज़ें उनको चाहिए होती हैं, उनके सॉक्स हो गए, उनकी टाई वगैरह जो भी होती हैं और उनकी सारी चीज़ें जैसे हैंकी वगैरह, सारी चीज़ों को एक जगह पे इकट्ठा करके रखना पड़ता है दोनों बच्चों का, ताकि वो अपना तैयार हो जाए। तो बार बार पीछे से ना मम्मा मम्मा ना चिल्लाए, तो मम्मा भी किचन में आराम से अपना काम कर सके। नहीं तो बच्चे ना पीछे पीछे दौड़ते रहते हैं कि मम्मा ये दो, मम्मा वो दो। तो उससे पहले ताकि बच्चे ना चिल्लाए, मैं बच्चों की सारी चीज़ें रख देती हूँ एक जगह पर, ताकि वो अपने सारी चीज़ों को ना सही से पहन ले और सही से वो अपना तैयार हो जाए। अक्रिस को भी मुझे रेडी नहीं करना पड़ता। जब वो स्कूल गया था न्यू न्यू, कुछ दिन ही मैंने उसको रेडी करा था, अभी वो खुद से ही रेडी हो जाता है। बस थोड़ा सा लास्ट में मुझे एक झलक देखना पड़ता है, कोई चीज़ इधर से उधर तो नहीं है, तो बस मैं लास्ट में एक बार चेक करके जो चीज़ मुझे सही नहीं लगती ना वो ठीक कर देती हूँ। बस वो अपने टाई नहीं पहन पाता, उसको टाई मुझे पहनानी पड़ती है, बाकी वो खुद से रेडी हो जाता है। जब तक बच्चे तैयार होंगे तब तक यहाँ पे बना लूँगी बच्चों के लिए एकदम फुल स्टफिंग वाले आलू के पराठे, क्योंकि मेरे बच्चों को ज़्यादा स्टफिंग वाले आलू के पराठे पसंद हैं। तो देसी घी में मैं बच्चों के लिए पराठे बना रही हूँ। तेल वगैरह में मैं नहीं बनाती बच्चों के लिए पराठे, घी के साथ ही बनाती हूँ, क्योंकि जब घर में घी होता है तो घी से ही पराठे वगैरह हमें बच्चों को देने चाहिए, बच्चों को थोड़ा सा फ़ायदा होगा। ऑयल से ना फिर बच्चों को खांसी होने लग जाती है, तो इसलिए मैं घी में ही पराठे बनाती हूँ। तो देखिए मैंने अभी बस बच्चों के लिए पराठे बना रखे हैं और चार पराठे बनाए हैं मैंने। एक पराठा बच्चे दोनों खा के जाएंगे, मतलब आधा आधा, एक एक पराठा खा के नहीं जा सकते, क्योंकि आलू का पराठा होता ही इतना हैवी है कि अगर बच्चा आधा भी खा लेगा ना सुबह सुबह तो बहुत बड़ी बात है, नहीं तो बच्चे सुबह सुबह खाना खाने के लिए थोड़ा नखरे दिखाते हैं। तो इसीलिए मैं बच्चों के साथ ज़्यादा जिद भी नहीं करती कि आपको एक एक पराठा ही खाना है। दोनों बच्चों को आधा आधा पराठा दे दिया है मैंने, और आधा पराठा इनफ होता है, क्योंकि फिर इतने सुबह सुबह ना नहीं करता किसी का मन भी खाने का। और बच्चों को आलू का पराठा इतना पसंद आया, बिट्टू तो बोल रही थी कि मम्मा मुझे आधा पराठा और दो बाद में, पर मैंने पराठे कम बनाए थे, मतलब मैंने चार बनाए थे, तो एक पराठा था दोनों बच्चे खा लेंगे आधा आधा, और तीन पराठे one and half one and half मैं बच्चों के स्कूल के लिए रखूँगी। एक पराठा और आधा आधा ना, मतलब दोनों बच्चों के लिए मैं बराबर ही रखती हूँ खाना, क्योंकि अक्रिस छोटा है, पर अक्रिस और बिट्टू सेम सेम ही खाना खाते हैं, क्योंकि अक्रिस तो ठीक है फिर भी बिट्टू को खाना खाने में थोड़ा सा नखरे ज़्यादा होते हैं। तो दोनों बच्चों के लिए मैंने हाँ one and half half paratha रख लिया था और एक पराठा दोनों को खिला दिया है। तो बच्चे अपना नाश्ता भी करेंगे और साथ में मैं उसकी चोटी भी कर दूंगी। तो मैं उसको बोली थी बेटा मुझे बाल बनाने दो, फिर आप आराम से खा लेना, पर उसको पराठा इतना पसंद आया कि उसने बाल बनाते बनाते ही पराठा फिनिश कर दिया था। और जब भी मैं बच्चों का टिफ़िन लगाती हूँ, बच्चों के लिए पराठे रखती हूँ, तो पराठे मैं हमेशा ट्रायंगल शेप में ना कट करके रख देती हूँ, ताकि बच्चों को खाने में ईजी हो, बच्चा अपना एक स्लाइस पकड़े स्कूल में और इजीली खा ले। अगर हम पूरा पूरा पराठा रख देते हैं ना तो बच्चों को तोड़ने में प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए स्लाइस करके ही मैं हमेशा बच्चों के लिए रखती हूँ। और कल बच्चे अपने डैडी के साथ गए थे मार्केट, क्योंकि अक्रिस की यूनिफॉर्म लानी थी, तो ये कुछ चिप्स वगैरह लेके आए थे, जैसे बनाना चिप्स होते हैं और एक दूसरा ये कटोरी वाले चिप्स आते हैं ना, वो सारी चीज़ें बच्चे लेके आए थे। तो दोनों ने ही बोल दिया था कि मम्मा हमारे लिए ना थोड़ा थोड़ा चिप्स वगैरह भी रख देना, तो बस चिप्स रख दिए हैं। अक्रिस तो अचार नहीं खाता है पराठे के साथ, मैंने जो अचार बनाया था वो बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। तो बिट्टू को अचार बहुत पसंद है, उसके लिए मैंने अचार भी रख दिया है। और वो अचार हमेशा एक आध दो एक्स्ट्रा ले जाती है कि मैं अपने दोस्त लोगों को भी दे सकूं। तो उसने पहले ही बोल दिया था कि मम्मा मेरी फ्रेंड के लिए भी रखना, तो मैंने उसके लिए अचार रख दिए हैं दो से तीन पीस। और बस दोनों बच्चे हो गए हैं यहाँ पे रेडी स्कूल जाने के लिए। अच्छे से बच्चे टाइम से थोड़ा उठ जाते हैं ना तो चिड़चिड़े नहीं होते हैं बच्चे। अगर हम उनको जैसे आधा घंटा पहले भी उठा देते हैं बच्चों को ना स्कूल के टाइम के हिसाब से, तो बच्चे खुश होकर स्कूल जाते हैं। नहीं तो क्या होता है ना, बच्चों के पीछे अगर आप सुबह सुबह पढ़ोगे कि ये करो वो करो जल्दी करो तो बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है। तो दोनों बच्चे चले गए हैं स्कूल के लिए और अभी बाहर बारिश हो रही थी। सुबह से मौसम ठीक था और जब मैं उठी उसके बाद मतलब जब मैंने मौसम देखा ना तो मौसम एकदम बढ़िया सा था। उसके बाद देखा पंद्रह बीस मिनट बाद बारिश शुरू हो गई थी। अभी भी बिल्कुल बूंदाबांदी सी हो ही रही थी, पर इतना ठीक था कि बच्चे स्कूल जा सकते थे, क्योंकि मेरे बच्चों का स्कूल ज़्यादा दूर नहीं है। तो बस जल्दी से हस्बैंड बच्चों को छोड़ के आएंगे स्कूल। जब मेरे बच्चों का मॉर्निंग का रूटीन स्टार्ट होता है, जबकि बच्चों को स्कूल जाना होता है, तो मेरे हस्बैंड जी एक चाय पी के जाते हैं ऑफिस, नहीं तो वो मॉर्निंग की चाय कभी नहीं पीते। और मॉर्निंग में जब वो चाय पीते भी हैं तो उनको काली चाय पीनी होती है, उनको दूध वाली चाय बिल्कुल नहीं पीनी होती। मुझे भी बार बार डांटते हैं कि दूध वाली चाय जहर का काम करती है, सुबह सुबह खाली पेट आप दूध वाली चाय पीते हो, इससे अच्छा फ्रूट खा लो। और मुझे बार बार डांटते हैं, पर मुझे तो चाय की ऐसी आदत है ना, जो मॉर्निंग की चाय होती है जो हम दूध वाली पीते हैं वो चाय मेरे से नहीं छूट सकती। तो मैंने अभी अपने लिए भी ब्लैक टी बना ली थी, साथ में इसमें लेमन ग्रास डाला था। तो लेमन ग्रास डाल के ना काली चाय में तो और ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है, तो दोनों के लिए चाय बना ली है। अभी एक एक घंटे का टाइम रहता है, मतलब आधा पौना घंटा तो रहता ही है टाइम कि हम दोनों आराम से बैठ के अपनी चाय इंजॉय कर सकें। और अच्छा भी लगता है ना सुबह सुबह अकेले चाय पीने में ना वो मज़ा नहीं होता जब कोई साथ में एक हो आपके साथ बातें करने वाला, तो अच्छा लगता है। तो देखिए चाय पीने के साथ बाद हस्बैंड जी चले गए हैं नहाने के लिए, वो अपना ऑफिस के लिए तैयार होंगे। तब तक मैंने सोचा चलिए मैं बेड समेट देती हूँ, क्योंकि हस्बैंड बच्चों को छोड़ के आते हैं ना तो वो चाय पीने के साथ साथ बस लेट लेट के अपना थोड़ा देर लेटे रहते हैं, तो इसलिए मैंने बिस्तर वगैरह नहीं उठाया था। तो मैंने चाय बनाई और एकदम जब बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो तुरंत काम पे लगने का मन भी नहीं करता, थोड़ा सा वीक सा फील होने लगता है, क्योंकि early morning से उठ के आप कंटिन्यू काम पे लगे रहते हैं। तो अगर आप पाँच मिनट दस मिनट का ब्रेक ले लेंगे तो दोबारा से एनर्जी आती है फिर काम करने के लिए। तो हस्बैंड जब तक नहा के आएंगे, मैंने यहाँ पे बेड वगैरह अच्छे से झाड़ लिया है और आ, मतलब जो भी ब्लैंकेट वगैरह जो पतले वाले कंबल होते हैं ना वो हम ओढ़ते हैं, वो मैंने तय लगा के रख दिए हैं। और मेरी एक सब्सक्राइबर इस बेडशीट का लिंक मेरे से मांग रही थी, दो तीन दिन पहले ही कमेंट आया था कि दीदी आपकी बेडशीट अच्छी लग रही है, इसका लिंक मुझे दे दीजिए। तो ये बेडशीट मैंने ऑनलाइन नहीं मंगाई है, ये आ, मेरे हस्बैंड को मिली थी दिवाली के टाइम पे, किसी फ्रेंड ने उनके गिफ्ट करी हुई थी। और ये बेडशीट ना सच में मुझे भी अपनी काफ़ी पसंद है, क्योंकि इसका कलर इतना प्यारा है ना, जैसे ही बेड में बिछा देते हैं पूरे घर में एक अलग सी ही रौनक सी आती है इसको बिछा के। तो इसका लिंक मैं आपको नहीं दे सकती क्योंकि ऑनलाइन ये बेडशीट मैंने नहीं मंगा रखी है। तो बेड वगैरह मैंने अपना झाड़ लिया है और अभी थोड़ा सा टाइम था, हस्बैंड अपना नहाएंगे धोएंगे ना तब तक मैं ये सोफ़ा भी ठीक कर दूँगी, क्योंकि हस्बैंड फिर यहाँ पे बैठ के अपना नाश्ता करते हैं तो पूरा मैस हो रखा था।
रात के टाइम बच्चे ऐसे ही फैला के सोते हैं सारा, जितना भी मना बोल दो, बच्चे जब तक रात को पिलो फाइट ना करें ना तब तक उनको नींद नहीं आती है। तो फिर मैं भी कुछ नहीं बोलती, क्योंकि दिन भर काम कर कर के मैं भी इतना थक जाती हूँ कि फिर हिम्मत नहीं होती बच्चों के पीछे चिल्लाने की। फिर मैं छोड़ देती हूँ कि चलिए सुबह तो मुझे ही साफ़ करना है, अभी छोड़ देते हैं। और एक महीने के बाद बच्चे स्कूल गए हैं ना, तो आज घर में बिल्कुल मुझे खाली खाली सा फील हो रहा था बच्चों के बिना, क्योंकि बच्चों से ना घर में बहुत रौनक लगी रहती है, दिन भर उनके पीछे चिल्लाती रहती है मम्मियाँ कि ये ना करो वो ना करो। तो बच्चे जब स्कूल गए थे ना आज इतने दिनों बाद, तो बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था मुझे। तो देखिए यहाँ पे जी हस्बैंड आ गए थे नहा के, और मैंने उस टाइम पे खाली बच्चों के लिए पराठे बनाए थे। अभी हस्बैंड के लिए गरम गरम पराठे मैं बनाऊंगी, क्योंकि पराठा ना ठंडा खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। तो मैं अभी हस्बैंड के लिए बनाऊंगी दो पराठे, और जब मैं नहा धो के दिया बाती करूंगी उसके बाद मैं अपने लिए बनाऊंगी एक पराठा, उसी टाइम बनाऊंगी, क्योंकि सबको तो हम लेडीज़ गरम गरम खिलाती हैं, खुद के लिए हम लोग लापरवाही करती हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अपने लिए भी हमें गरम गरम खाना ही खाना चाहिए, खास करके आलू का पराठा वगैरह तो ठंडा बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता खाने में। तो हस्बैंड को पराठे बना के दिए और उन्होंने आज पराठे दूध वाली चाय के साथ, मतलब चाय के साथ खाए हैं पराठे, क्योंकि उन्होंने बोल दिया था कि चाय बना दो। बाहर का मौसम जब अच्छा होता है ना तो चाय पीने का अपना अलग ही मज़ा होता है। तो मैं उनको बोल भी रही थी कि कभी तो एक भी चाय नहीं और आज दो दो चाय, तो बोल रहे थे हाँ चाय दे दो, क्योंकि दही घर पे नहीं थी अभी। और आजकल मैं दही ना रखती भी नहीं हूँ, क्योंकि अक्रिस को दही बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अगर मैं दही रख देती हूँ तो अक्रिस मांग देता है, फिर उसको खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसलिए हस्बैंड भी मना बोल देते हैं आजकल दही वगैरह मत जमाया करो, नहीं तो अक्रिस को एक बार खांसी हो गई ना फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। यहाँ पे देखिए मैंने मंदिर वाले रूम की बेडशीट कर दी है चेंज। आज मैंने उसमें गर्म वाली बेडशीट बिछा दी है, क्योंकि इस बेड में आपको पता ही है कोई लेटता तो है नहीं, और वैसे भी मौसम ना काफ़ी ठंडा हो गया है हमारे यहाँ पे, तो बिना पंखे के भी रहा जा रहा है, और पंखा चलाते हैं ना जैसे ही तो बहुत ज़्यादा ठंडी लगने लग जाती है। तो बस बेडशीट मैंने वहाँ पे बिछा दी है, बेड को अच्छे से झाड़ लिया था, उसके बाद बेडशीट वगैरह बिछा दी है। और अभी जो है हस्बैंड चले गए हैं ऑफिस, और उनके जाने के बाद मैंने अपने लिए बनाई है एक कप दूध वाली चाय, जो मैं फीकी चाय पीती हूँ, मैंने एक चाय पी है। और अब जो है फिर मैं लग गई हूँ काम पे, क्योंकि तुरंत जब कोई घर से जाता है ना तो हमें साफ़ सफाई नहीं करनी चाहिए, झाड़ू नहीं लगाना चाहिए बोलते हैं। तो मैं थोड़ा देर का गैप ले लेती हूँ, पंद्रह बीस मिनट का, उसके बाद मैं अपने काम शुरू कर लेती हूँ। अब होगी मेरी सुबह की सफाई शुरू, जिसमें कि आराम से आपको एक घंटा लग जाता है। तो आज का आज तो ऐसा लग रहा था कि मैं अपने हिसाब से काम कर रही हूँ, क्योंकि जब मैं घर की सफाई करती हूँ वैसे बाकी टाइम जब बच्चों की छुट्टियाँ थी तो बच्चे सोए रहते थे, तो फिर वो मज़ा नहीं आता काम करने का। जब आप पूरा अच्छे से बेड वगैरह साफ़ कर लो ना, तभी झाड़ू वगैरह लगाने में अच्छा लगता है। और साथ में मैंने अपना पसंदीदा टीवी चला रखा था, जो मुझे टीवी में देखना पसंद है वो, और बस कर दिए हैं घर के काम शुरू। पूरे घर में लगा ली है झाड़ू।
और बाद में कर लेंगे पूरे घर की डस्टिंग। और बिना किसी के हेल्प करे हुए भी हम अपने घर को ना बहुत अच्छे से सजा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि मेरे साथ बच्चे हैं, मैं ये अकेले कैसे करूँ, वो अकेले कैसे करूँ, ऐसा कुछ नहीं है। हर कोई अपने काम की ज़िम्मेदारी खुद ही करता है, निभाता है, तो हमें भी अपनी ज़िम्मेदारियों से पीछे कभी नहीं हटना चाहिए, चाहे कोई हेल्प करे चाहे ना करे। अपने कामों को हमें पूरे दिल से और खुश होकर करना चाहिए तो बहुत अच्छा लगता है। अगर आप अपने घर के कामों को फुल एनर्जी के साथ खुश होकर करते हैं ना तो बहुत मज़ा आता है। आप लोग मेरे से बोलते भी कि दीदी जब काम करने का मन नहीं करता ना तो आपकी वीडियो देखते हैं तो एक अलग सी ही एनर्जी आ जाती है अंदर काम करने की। तो बस मैं वही चाहती हूँ कि आप लोग मेरी वीडियोस को देख के मोटिवेट होइए और मुझे ढेर सारा प्यार दीजिए और आप लोग भी मेरी तरह अपने घर को कड़ी मेहनत करके सजाइए, संवारिए और हमेशा साफ़ सुथरा रखिए। तो देखिए बस सुबह के एक घंटा लगता है और पाँच बजे से उठ के बस अभी साढ़े नौ बजे तक मेरे सारे काम निपट गए थे। मेरे काम जल्दी निपट जाते झाड़ू पोछा, क्योंकि मैं हस्बैंड के जाने के बाद करती हूँ इसलिए। तो आज मैंने पूरे घर को समेट लिया था पहले ही, जैसे सोफ़ा वगैरह, बेड ठीक करना, सारे सामान को उनके प्लेस पर रखना जो बच्चे फैला देते हैं उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। फिर झाड़ू पोछा करने में आपको आधे घंटे का ही टाइम लगता है और आपका पूरा घर साफ़ हो जाता है। भले ही हमें सुबह कड़ी मेहनत करनी पड़ती है अपने घर को सजाने में, संवारने में, बस एक घंटे का टाइम लगता है, जिसके बाद कि आपको पूरा दिन भर सुकून रहता है, एक अलग सी शांति होती है कि हाँ मेरा घर साफ़ है। और घर को अगर जब तक साफ़ ना रखें तब तक चैन नहीं मिलता किसी भी Housewife को। जब तक वो अपने घर को अपने हिसाब से सजाए ना तब तक Housewife को चैन नहीं मिलता। तो बस वही होता है, जब अपने घर को साफ़ कर लो ना तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। तो यहाँ पे देखिए जी मेरा पूरा घर हो चुका है साफ़ सुथरा। अब मैं जाऊंगी नहाने। साढ़े नौ बजे का ये टाइम था जब मेरे घर के सारे काम निपट चुके थे। अब बस एक काम था नहाने का, उसके बाद दिया बाती करने का, फिर करूँगी मैं अपना नाश्ता। नाश्ता तो चाहे मुझे बारह बज जाए, पर जब तक मैं दिया बाती ना कर लूँ, नहा धो ना लूँ, तब तक मैं अपना नाश्ता नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। हाँ भले ही कभी जब मुझे ज़्यादा लेट होने वाला होता है ना तो मैं एक फ़्रूट खा लेती हूँ ज़रूर, ताकि मुझे पेट मेरा खाली ना रहे, तो काम करने के लिए फिर ना ताकत भी नहीं होती। जब पेट भरा होता है तो काम करने में भी मज़ा आता है। तो मैं एक फ्रूट खा लेती हूँ जैसे एप्पल वगैरह, तो फिर मैं अपने कंटिन्यू कामों को करती रहती हूँ। सारे काम हो चुके हैं, अब पीऊँगी मैं एक गिलास पानी, क्योंकि चाहे कितने भी काम हो पानी हमें टाइम टू टाइम पीते रहना चाहिए। और फिर मैं जाऊँगी नहाने के लिए। इसी के साथ ही आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूँगी। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आपसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।